गोरखपूर नीज से बात करते वे जिलादिकारी की विजयन पाड़ने ने बताया कि दो एवं तीन दिसंबर को बियाडी मेडिकल कालेज में इनसे फ्लैटिस पीडितों के लिए दिवियांग शिविर का आविजयन किया गया है जिसमें अधिक से अधिक दिवियांग बचों के जांच के उपरांत उनके पुनर्वास की वे वैवस्था की गई है जिलादिकारी ने ऐसे सभी दिवियांग जनों से अपील की है कि अपने लाड़नों को शिविर में लेकर पहुंचें और उचित इलाज कराएं इस समद में गोरखपूर नीज से विशेश बात करते वे जिलादिकारी की विजेंदर पांडिया ने बताया उन्ही के उसी दिन असेस्मेंट पूरा होगा उन्ही का जो बच्चे के पैचान हैंगे क्या क्या प्राबलम है उसके बाद उनका क्या करना है वो तुरंत इलाज हो जाएगा उसके बाद यदि मान लेजे किसी के ट्रेनिंग का भी ज़रूरत है उनका माबाप का भी हम हैं तो रुकने के लिए हम लोग BID Medical College में 20 कमरा को वस्ता कर रखा है मैं तो आपके चैनल के जरिये से अपील कराने चाहता हूं जो भी गर में आसपास का जो भी है बच्चे हैं 18 साल के नीचे वाले इवन 18 साल को उपर वाले भी जो भी हो उनको जो भी प्रावलम है फिजि हम लोग बुला रखा है उनलोग डाइनेस करेंगे यहां जो इलाज यहां गोरगपुर में हो जाएगा तो हम यहां करेंगे लखनों में करना तो लखनों में करेंगे दिली में बेजना है तो दिली में भी बेजेंगे यह अच्छा मोका है यह दिव्यांग जन का हम लोग स उसी पर जरूर बाग लें और जरूर पाटिस्पेट करें उसका फायदा हुटाएंग